यौगिक जॉगिंग के बारह अभ्यास आज हम सभी सीखने का प्रयास करेंगे। इसमें दौड़ने का अभ्यास, बैठने का अभ्यास, झुकने का अभ्यास, अलग अलग प्रकार के हम अभ्यासों से शरीर को हर एंगल से, हर दिशा से एक नए स्वरूप को प्रदान करने का हम अभ्यास करेंगे। तो सबसे पहले हम दौड़ने वाला अभ्यास करेंगे। धीरे धीरे सांसों को भरते हुए प्रारंभ करिए। मुंह बंद, नाक से सांस भरते हुए छोड़ते हुए, फिर इस एड़ी को नितंब में सटाते हैं ऐसे। फिर दूसरा अभ्यास, एड़ी को नितंब में सटाइए ऐसे, खूब सांस भरिए। फिर अगला अभ्यास, कमर पे हाथ रखते हैं और सांस को भरते हुए दाहिने पैर को उठाना, फिर बाएं पैर को उठाना। एक पैर उठाते हैं तो दूसरे को ना उछाल मारते हैं, फिर दोनों पैरों से एक साथ। ये तीन अभ्यास हो गए दौड़ने वाला। अब बैठने वाला अभ्यास करेंगे। कमर पे हाथ, सांस भर लीजिए पूरा और सांस को छोड़ते हुए धीरे धीरे ऐसे बैठने का प्रयास करेंगे। फिर धीरे धीरे पूरा बैठ जाइए। फिर सांस भरते हुए फिर अगला अभ्यास, पैरों को थोड़ा खोल लीजिए और हाथ को आगे ले जाते हैं। सांस भरिए और दाहिने पैर को मोड़ते हैं, बाएं पैर को सीधा। फिर बाएं पैर को मोड़ते हैं, दाहिना पैर सीधा। धीरे धीरे शरीर सीधा, केवल पैर घुटने को मोड़ते हैं। हाथ आगे, हाथ को आगे रखेंगे। फिर धीरे धीरे इसमें बैठते हैं, बैठिए और फिर यहीं से धीरे धीरे उठ जाते हैं। फिर अगला अभ्यास, फिर कमर पे हाथ लगाया, सांस भरिए और दाहिनी तरफ मुड़ जाइए ऐसे, और दाहिने घुटने को आगे ले जाकर के गर्दन को आसमान की तरफ, फिर सांस भरिए। अब आइए हाथों को सीधा कर लीजिए। अब झुकने वाला अभ्यास करते हैं। सांस भर के छोड़ते हुए ऐसे झुकाना, भरते हुए गर्दन को पीछे, फिर धीरे धीरे आगे, धीरे धीरे करिएगा। इससे हृदय मजबूत होता है और कभी हार्ट अटैक नहीं होगा। करिए। फिर अगला अभ्यास, बाएं हाथ को रखते हैं बाएं कमर पर, दाहिने हाथ को सांस को भरते हुए से उठाते हैं, फिर धीरे धीरे से फिर बाएं तरफ से भी दाहिने हाथ को सरकाते जाना है नीचे और इसको गिराते करके और ये जमीन पर भी ले जाके सटा सकते हैं आप। फिर अगला अभ्यास, फिर अगला अभ्यास दोनों पैरों को सटाइए और हाथ को ऊपर उठाते हैं और सांस भरते हुए पीछे और सांस को छोड़ते हुए धीरे धीरे आगे। जिनको कमर दर्द है वो आगे नहीं झुकेंगे, जो हर्निया है वो पीछे नहीं झुकेंगे। इसमें ललाट को घुटने में सटाने का प्रयास करते हैं। फिर अगला अभ्यास करते हैं, एक, फिर दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, चार। एक में सीधे ऊपर जाएंगे और दो में नीचे। एक, दो, एक, दो, एक, दो, एक, दो, एक, दो, एक, दो। खूब सांस भरिए। फिर अगला अभ्यास ऐसे। ये भी बारह अभ्यास किए यौगिक जॉगिंग के। कुछ गर्मी लग रहा है और इससे ना पूरा नस नाड़ी चालू हो जाता है और खून का प्रवाह संतुलित हो जाता है, संयमित हो जाता है। और जो आदमी आलसी है, कंजूस है, सांस लेने में ही, उस आदमी को ऑटोमेटिक सांस लेने की इच्छा बढ़ जाती है। होता है कि नहीं ऐसा लग रहा है ना कि सांस लेना चाहिए? तो ऐसा अभ्यास हृदय के लिए और सारे अंगों को एक्टिवेट करने के लिए बहुत ही लाभकारी है।